टेकनोलोजी से जुड़ी वीडियो पाने के लिए जल्दी से सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को इस लाल बटन पे क्लिक करके और उसके साथ साथ हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन पाने के लिए इस बेल आइकन को जरू से जरू दबाएं हेलो फ्रेंट आपका बहुत-बहुत स्वागत है मारे जेनल टेक इन्फुन हंदी मैं हूँ आपका फ्रेंड आपका दोस्तनि आज इस वीडियो में बात करने वाला हूं नोकिया एट के बारे में उसके बारे में जितना भी लीक्स जितना भी रि्यूमर्स निकल कर सामने आर और अगर अब तक आपने मेरे चनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कर लीजिए ऐसे वीडियो पाने के लिए तो आएए देखते हैं प्रेंड्स सुरुआत करते हैं पहले हम इसके प्राइस से इसका प्राइस बताया जा रहा है एक से एक्सपेट किया जा रहा है कि 40,000 के लगबग नोकिया इट का प्राइस हो सकता है अब हम जानते हैं कि यह कब launch हो सकता है फ्रेंड्स बताया जा रहा है ऐसा कि 31 जुलाई को यह launch हो सकता है तो देखे 31 जुलाई को launch होता है या नहीं launch हो तो उसके बारे मैं आपको वीडियो बना कर दे दूँगा फिलाल हम बात करते हैं इसके design जो image निकल कर आ रहा है तो उसमें design कैसा लग रहा है वो मैं आपको बताता हूँ यहाँ पे glossy look के साथ आपको Nokia 8 जो है देखने को मिल सकता है फ्रेंड्स पीछे के तरफ बहुत ही अच्छा look लग रहा है सामने के तरफ आपको 2.5D curve class के साथ display जो है देखने को मिलेगा पीछे के तरफ Nokia का branding है साथ-साथ dual camera setup भी बोला जा रहा है इस phone में होगा अगर हम बात करें इसके leaked specification के बारे में तो यहाँ पे बताया जा रहा है और साथ-साथ यहां पर आपको देखने को मिल सकता है 13 में का डूल camera setup पीछे की तरफ और फ्रंड में आपको 8 में का camera setup देखने को मिल सकता है तो यहीं सब चीज़े हैं और साथ-साथ मैं आपको बता दू कि इसमें आपको Android 7.0.1 नोगट ऑपरिंश्टम पर यह रन कर सकता है यह सब इस प्रेजिविशन लीग इंफॉर्मेशन में निकल कर आ रहा है जो मैं आपको बताया तो अब देखिए 31 जुलाइ को क्या धमाका होने वाला है नुक्या इट क्या करेगा कैसा इस प्राइस के साथ आएगा कैसा प्रा ना हो तो लाइक करें शेयर करें इस वीडियो को और चैनल तो सब्सक्राइब करें लेंगे तो चलता हूं टेक कियर और बाइबाइ